एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। सो गाइस, मैं आज आपको बताऊंगा कि आपको Adecco में अगर PF withdraw करना है तो उसका क्या प्रोसीजर है, कैसे withdraw कर सकते हैं। तो कुछ लोगों ने मुझे कमेंट्स करके पूछा था कि आप बताइए कि कैसे प्रोसेस withdraw कर सकते हैं, मतलब withdrawal के क्या प्रोसेस है। सो मैं आपको बता दूं कि कैसे प्रोसेस करना है, आपको फॉर्म कैसे भरना है, क्या भरना है, कहाँ भेजना है, क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना है और किस एड्रेस पे भेजना है। सो ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो आज ये वीडियो पूरा आप देखना है क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं सारी डिटेल्स दूंगा। एंड जो फॉर्म का है वो पीडीएफ में आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन से वहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस चलते देखिए ये फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म, इसमें दो फॉर्म आता है, एक फॉर्म टेन सी, एक फॉर्म नाइनटीन। सो मैं फर्स्ट आपको फॉर्म नाइनटीन के बारे में बता दे रहा हूँ। सो फॉर्म नाइनटीन में ये है आपका फर्स्ट वाला जो है, इसमें आपका जो मेंबर है, जैसे आप आपका खुद का PF है तो आप अपना नाम डाल सकते हैं, या किसी का अगर आप भर रहे हैं तो उनका नाम डालना है आपको, ठीक है। सेकेंड वाला जो इसमें फादर नेम आएगा तो फादर नेम आपको डालना है। उसके बाद थर्ड में आपको डालना है यहाँ पे आपकी कौन सी company थी, तो यहाँ पे Adecco जैसे है तो Adecco डाल दीजिए। फोर्थ में आपको डालना है, देखिए सॉरी फोर्थ में आपको कुछ भी नहीं डालना है। फोर्थ ये आपका ऑफिस वाले जो करेंगे, सो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं भरना है। एंड फिफ्थ वाले में, फिफ्थ में आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है, sorry date of leaving service, जिस दिन आपने रिजाइन डाला था, लास्ट डेट वर्किंग आपका जो है ऑफिस वर्क जो आपने company में काम किया है, आपका वो डेट हाईलाइट करना है। उसके बाद आपका सिक्स नंबर पे आता है reason for the leaving service. So इसमें आप क्यों आपने जॉब छोड़ दिया, क्या हुआ है, तो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। जैसे आपने रिजाइन किया है पर्सनल पर्सनल रीजन्स, या फिर आप ट्रांसफर्ड हुए हैं किसी दूसरी company में, तो वहाँ पे लिख के आप दे सकते हैं transfer to other company. So आपको यहाँ भरना है। सेवन्थ में आपको डालना है आपका पूरा पोस्टल एड्रेस, जिस एड्रेस पे आपका जैसे आधार कार्ड है, सो आधार कार्ड में आपका एड्रेस क्या है वो आपको डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस डालना है, प्लस आपको उसके साथ में पिन नंबर भी डालना है नीचे। एंड एट वाले कॉलम में यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको टिक करना है। देखिए यहाँ पे आप पूछ रहा है आपको मतलब पैसा कैसे चाहिए, पोस्टल से चाहिए या डायरेक्टली अकाउंट में चाहिए, तो आप बी वाला सिलेक्ट करिए, उसमें टिक मार्क करिए। एंड राइट साइड में दिया है डिटेल, उसमें आपको अकाउंट नंबर डालना है, name of the branch, branch कहाँ पे है वो डालना है, लोग कौन सा बैंक है वो डालना है। उसके बाद फुल एड्रेस, जहाँ पे आपका बैंक है वहाँ का फुल एड्रेस, आपको एड्रेस मिल जाएगा। आपका चेक रहेगा, चेक के ऊपर कॉर्नर में लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपके ब्रांच का एड्रेस वहाँ पे लिखा होता है, तो आप वो कॉपी करके यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर उसके बाद लास्ट वाला देखिए भरने की ज़रूरत नहीं है, बट मैंने आ, मैंने मैंने तो भर दिया था, फिर भी आपको अगर भरना है भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सिर्फ आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, बस। नीचे वाला जो है वो कॉलम छोड़ दीजिएगा, वो ऑफिस वाले करेंगे, ठीक है गाइस। सो चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। अभी इसको भी आपको भरना नहीं है, ठीक है। इसमें आपको तीन सिग्नेचर करने हैं। एक देखिए फर्स्ट ऊपर टॉप में राइट साइड में देखिए यहाँ पे लिखा है signature of Left right hand thumb impression, यहाँ पे अगर आपको अगर आप साइन करते हैं साइन करिए, नहीं तो आप अंगूठा भी लगा सकते हैं अगर आपको लगाना है तो, अगर यूज करते रहेंगे तो। एंड दूसरा साइन मिडिल में है, देखिए सेंटर में है। तीसरा साइन है यहाँ पे देखिए लिखा है रेवेन्यू स्टैम्प, वन रुपीज़ का रेवेन्यू स्टैम्प लगाना है, हाफ साइन स्टैम्प और रेवेन्यू स्टैम्प होना चाहिए, हाफ साइन बाहर होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। तो इसको भी आपको फॉर्म को साइन के अलावा आपको बाकी कुछ भी यहाँ पे भरना नहीं है आपको, तो मेक श्योर आपको यहाँ कुछ लिख, लिखना नहीं। पहले मैं मैंने जो आपको दिखाया था वो फॉर्म नाइनटीन था, अब ये है फॉर्म टेन सी, ठीक है। तो आपका इसमें फर्स्ट में मेंशन करना है ब्लॉक लेटर में, कैपिटल लेटर में जो भी फॉर्म भरेंगे सभी के सभी आपको कैपिटल लेटर में भरना है। सो यहाँ पे वापस से अगेन आपका मेंबर नेम आएगा जो PF जिसका है अकाउंट उसका। उसके बाद आ, नीचे आपको आएगा डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ में आ, जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन था उसमें ए आपको भरना है, बी वाला छोड़ दीजिएगा, एम टी छोड़ दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सेकंड वाले में आपको भरना है डेट ऑफ बर्थ, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। थर्ड वाले में भरना है फादर नेम। उसके बाद देखिए अगर मैरिड पर्सन है तो अपने हस्बैंड का नाम डाल सकते हैं, अगर फीमेल कोई स्टाफ है, अदरवाइज फादर नेम डाल सकते हैं वो, ठीक है। फोर्थ में आपका एड्रेस, एडको का एड्रेस आता है जो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट आपको फॉर्म पे मिल जाएगा एड्रेस, तो आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। फाइव वाले में आपको छोड़ देना, आपको कुछ भी नहीं करना है। सिक्स का है, सिक्स में आपको डालना है कि reason for leaving, date of leaving, sorry reason for leaving service and date of leaving. तो आपको पहले ऊपर लिखना है कि जैसे ट्रांसपोर्ट होता है कंपनी या पर्सनल इशू या रीजन एंड कुछ जो भी आपका रीजन है वो डाल दीजिए। सेकंड वाले में आपका लास्ट वर्किंग डेट डालना है वापस से इसमें। उसके बाद सेवन्थ वाले में आपका आपका पर्सनल जो घर का एड्रेस है, जो आप आधार कार्ड डॉक्यूमेंट देंगे वो आपका इसमें घर का एड्रेस डालना है विथ पिन कोड्स, ठीक है। सो इसमें आपका नाइन नंबर जो है इसमें आपको टिक करने के लिए पूछ रहा है, तो इसमें अगर आप टिक कर सकते हैं नो कर दीजिए, नो ऑलरेडी है। सो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट इसमें नो है, तो इसमें आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। सो गाइस इसमें देखिए फर्स्ट थिंग आपको जो फॉर्म 19 है और फॉर्म 10 सी उसके फॉर्म के ऊपर टॉप में आपको एम्प्लॉय आईडी आपका और आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है Adecco company में वो दोनों आपको लिखना है। ये याद से आप भूलिएगा नहीं, क्योंकि एम्प्लॉय आईडी और मोबाइल नंबर्स रहना ज़रूरी है। इनकेस कुछ अगर चीज़ें मिस होती हैं तो वो फाइंड आउट कर सकते हैं उसके थ्रू। तो आपको एम्प्लॉय आईडी मोबाइल नंबर याद से फॉर्म 19 फॉर्म 10 सी के ऊपर लिखना है। सो चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। सो अभी तक हमने उसमें देखा था आपका नाइन तक। सो नाइन्थ में पूछा था, इसमें नॉमिनी पूछना था, टिक करना था, मतलब आपको किसका था। सो देखिए यहाँ पे एक फैमिली मेम्बर्स के आपका नाम लिखना है, जिस जो जो आपके डिपेंडेड है, जैसे फादर है या फिर वाइफ है, या अगर आपके पास बच्चे हैं तो वहाँ पे आप आपके वो भी डाल सकते हैं, डॉटर सन, जो भी आपका उसका नाम, डेट ऑफ बर्थ, रिलेशनशिप, ये तीनों चीज़ होनी चाहिए। उसके बाद लास्ट में बी कॉलम में नॉमिनी पूछ रहा है कि नॉमिनी कौन है, तो वो आपको डालना है, नॉमिनी जो भी रहेगी। अगर वाइफ है तो वाइफ डालिए, फादर है तो फादर डालिए, जिसको भी आप नॉमिनी बना वहाँ पे आप डाल सकते हैं, और उसका रिलेशनशिप क्या है वो डालना है आपको, ठीक है। सो, आ, ये नाइन्थ का कंप्लीट होगा। अभी आपका टेन बचा, टेन में आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं भरना है, टेन का वो ऑफिस वाले करेंगे। इलेवेंथ में आपको भरना है, यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट, ठीक है, मोड ऑफ पेमेंट क्या लिखा है, अकाउंट पे ही, तो अकाउंट पे बी वाला आपको टिक करना है। उसके बाद वापस से अगेन आपको अकाउंट नंबर देना है, ब्रांच का नाम, आ, ये एड्रेस देना है कहाँ पे है, कौन सा बैंक है वो आपको लिखना है। तो सेम चीज़ें इसमें भी वापस से रिपीट हुई है, ठीक है, तो आपको ये भी करना है। उसके बाद गाइस नीचे कुछ भी नहीं करना है। फिर आपको यहाँ पे लास्ट में आपको आएगा सिग्नेचर। सो यहाँ पे सिग्नेचर आपको करना है। नीचे जो देखिए एक्स का मार्क दिया है यहाँ पे, देखिए मैं हाईलाइट करता रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे साइन करना है, डेट लिखना है, साइन करना है, ठीक है। सो चलते हैं आपको नेक्स्ट पेज पे। गाइस ये फॉर्म है, इसमें देखिए नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है, मतलब अगर आपने मतलब काम छोड़ दिया है, आपने कहीं काम ही नहीं किया, तो आपको ये फिलअप करके दे दीजिएगा। तो मैंने तो दिया था, आप भी दे दीजिएगा, माइट भी कुछ ऐसे हो, होता रहेगा तो वो माइट भी कुछ जैसे कुछ पेंडिंग रहता है PF के पैसे, तो वो कलेक्ट कर सकते हैं आप। शायद से मुझे कल श्योर नहीं इसके लिए, बट ये फॉर्म मिला था मुझे तो मैंने भरा था फॉर्म, तो आप भी भर के भेज दीजिएगा साथ में। ऐसा ना हो कि आप फॉर्म भरे और कुछ चीज़ें पेंडिंग हैं तो वो बाद में ऐसा ना हो कि रिजेक्ट हो जाए आपका फॉर्म और पता चला कि इतना मेहनत करने के बाद आपका फॉर्म रिजेक्ट हो गया, तो टाइम वेस्ट होगा आपका। तो बेटर ये भर के दे दीजिएगा, अगर काम आया तो ठीक है, नहीं तो क्या जाता है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट में लिखना नाम, उसके बाद आपका फादर नेम आगे, उसके बाद आपका आएगा यहाँ पे रेसिडेंट एड्रेस, उसके बाद नीचे आएगा आपका वापस अगेन नेम एड्रेस, एंड कभी आपने जॉब छोड़ा था वो चाहिए, एंड यहाँ पे आपको आएगा PF का आपका नंबर्स, ठीक है। जहाँ पे देखिए लिखा है ना P Y B O M slash, तो यहाँ पे आपका PF नंबर आएगा। उसके बाद नीचे आपको कर देना है सिग्नेचर्स, दैट्स इट. सो अभी चलते हैं नेक्स्ट फॉर्म पे। सो गाइस ये है डिक्लेरेशन ऑफ कुरियर एड्रेस, ठीक है। सो इनकेस अगर कुछ उनको डॉक्यूमेंट कुरियर करना है तो आपको रिटर्न में ये एड्रेस पे कुरियर करेंगे वो, कुछ डिटेल्स अगर आपको भेजना है तो ये चीज़ें आपको भी भर के भेजनी है साथ में। तो आपको यहाँ एम्प्लॉय नेम लिखना है, नीचे एम्प्लॉय आईडी, उसके बाद नीचे आपका एड्रेस विथ पेन, फिर आपका सिग्नेचर है, नीचे मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, अल्टरनेट नंबर भी लिख के रख दीजिएगा इनकेस अगर आपका फ़ोन लगाते हैं वो, तो अगर नहीं लगा तो दूसरे नंबर पर वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइस चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे देखिए लिखा है ना ऊपर देखिए Adecco will dispatch form ten C to your present address, but ten C form तो ऑलरेडी करते हमने डाउनलोड कर लिया है, तो फिर भी आप भर के इसको भेज दीजिएगा।
गाइस इस फॉर्म में आपको कहीं पे भी कुछ भी नहीं भरना है। सो आप कहीं पे भी कुछ भी इसमें आपको लिखना नहीं है, तो आप प्लीज़ इसमें कुछ भी भरना नहीं, ये सिर्फ साथ में अटैच करके दे देना। यहाँ पे देखिए ऊपर पे लिखा है for the use in of commercial commissioner office, ठीक है। सो आपको ये कुछ भी नहीं करना है इसमें, आप प्लीज़ इसको भरिएगा नहीं एंड इसको साथ में ही अटैच करके रख दीजिएगा। भी फॉर्म सेम वैसे ही है, तो इसको भी आपको भरना नहीं है, ठीक है। इसमें आपको तीन सिग्नेचर करने हैं। एक देखिए फर्स्ट ऊपर टॉप में राइट साइड में देखिए यहाँ पे लिखा है signature of left right hand thumb impression. यहाँ पे अगर आपको अगर आप आ, साइन करते हैं साइन करिए, नहीं तो आप अंगूठा भी लगा सकते हैं अगर आपको लगाना है तो, अगर यूज करते रहेंगे तो। एंड दूसरा साइन मिडिल में है, देखिए सेंटर में है। तीसरा साइन है यहाँ पे देखिए लिखा है रेवेन्यू स्टैम्प, वन रुपीज़ का रेवेन्यू स्टैम्प लगाना है। हाफ साइन स्टैम्प और रेवेन्यू स्टैम्प होना चाहिए, हाफ साइन बाहर होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। तो इसको भी आपको फॉर्म को साइन के अलावा आपको बाकी कुछ भी यहाँ पे भरना नहीं है आपको, तो मेक श्योर आपको यहाँ कुछ लिख, लिखना नहीं।
देखिए ये कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है जो आपको देना है। देखिए एक फॉर्म 19 और फॉर्म 10 सी आपको भरना है। टू रेवेन्यू स्टैम्प लगेंगे, दो स्टैम्प लगेंगे रेवेन्यू स्टैम्प, आप देख लीजिएगा वहाँ पे, वहाँ पे लिखा रहेगा रेवेन्यू स्टैम्प वन रुपीज़ का लगाना है, तो वहाँ पे लिख लग चिपका के आपको वापस से उसके ऊपर साइन करना है। हाफ साइन बाहर हाफ साइन अंदर होना चाहिए। एंड लास्ट मंथ की सैलरी स्लिप होनी चाहिए, कॉपी ऑफ रिलीविंग लेटर्स है, नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट जो मैंने आपको बताया वो भर दीजिएगा उसमें। एंड दो आपको कैंसिल चेक इसमें आ, साथ में अटैच करना है, जिसमें आपका I F S C code और अकाउंट नंबर और नाम के साथ में हाईलाइट हो। सो, अगर इनके साथ आपके पास चेक चेकबुक नहीं है तो आप अपना पासबुक का स्टे जेरोक्स करा लीजिएगा आगे पीछे का, दोनों साइड का, सॉरी फ्रंट का, जिसमें I F S C code mention रहता है अकाउंट नंबर के साथ, नेम के साथ में, तो वो आप साथ में अटैच कर सकते हैं। अगर वो भी नहीं है स्टेटमेंट निकाल के वो भी अटैचमेंट कर सकते हैं। सो इन तीनों में से कोई भी कर दीजिए। उसके बाद एट नंबर पे है देखिए copy of PAN card. So PAN card का एक कॉपी जेरोक्स रखिएगा, उसमें आधार कार्ड रखिएगा और यूएन कार्ड जो मैंने आप मेरे वीडियो में देख सकते हैं ऊपर देखिए आई बटन में आपको आएगा यूएन कार्ड। सो आप वहाँ से यूएन कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। कैसे डाउनलोड करते हो आपको उसमें बताया गया है। तो आप डाउनलोड कीजिए, नीचे आपको देखिए contact address, mobile number and email ID वो आपको देना है। देखिए जो मैंने आपको बताया था, ensure to mention employee Ramco ID, mobile number on the top, on the top ten C और नाइनटीन, नाइनटीन फॉर्म पे आपको दोनों पे करना है, ठीक है। सो ये आपको डिटेल्स है जो आपको फॉलो करना है। सो गाइस मैं आपको बताता हूँ एड्रेस आपको कहाँ पे भेजना है, ठीक है। गाइस ये एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको कुरियर करना है डॉक्यूमेंट, जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको बताया हूँ। सो आपको वापस बता दे रहा हूँ, फॉर्म फिलअप करने के बाद आपको दो कैंसिल चेक लगेगा, एक लास्ट मंथ की सैलरी स्लिप, रिसेंटली जो सैलरी स्लिप रहेगी वो भेज दीजिएगा। रिलीविंग लेटर, रिलीविंग लेटर जो होता है कि जो आप जॉब छोड़ते हैं, जब आप जॉब मतलब हट वहाँ से आपका लास्ट वर्किंग डे था उसके कुछ ही दिन बाद आपको Adecco company से आपको एक मेल आता है, उसमें आपका रिलीविंग लेटर होता है।
तो जिसमें मतलब कि सारी चीज़ें क्लियर रहती हैं, तो वो लेटर का आप कॉपी दे दीजिएगा जेरोक्स करा के। दूसरा आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड और यूएन कार्ड देना भूलिएगा नहीं, क्योंकि सभी के पेपर्स पे आपको साइन करना है। डॉक्यूमेंट जैसे आधार कार्ड का जेरोक्स है, पैन कार्ड का जेरोक्स है, यूएन कार्ड है, सब पे आपको साइन करना है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें, कैंसिल चेक जो देंगे वो आपको देना है दो, दोनों कैंसिल चेक होने चाहिए with account number, IFSC code और नेम के साथ में। अगर नहीं है तो स्टेटमेंट दे दीजिएगा निकाल के, अगर वो भी नहीं है तो पासबुक आपका जेरोक्स करा के वो अटैच कर दीजिएगा और आपको इस एड्रेस पे भेजना है। आप देखिए ट्राई करिए कि ब्लू डार्ट से भेजिएगा, क्योंकि कुरियर सर्विस अच्छी है उनकी, तो वो जल्दी पहुंचाते हैं एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी भी अच्छी है उनकी। सो इनके इसको चेंजेस कराना है तो आप करा देते हैं। एंड जैसे चेक करते रहने का, कुरियर करने के बाद आपको चेक करने हैं प्रोसेस। जैसे ही डिलीवर आपको दिखाता है वहाँ डिलीवर हो गया, आपको नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करना है। आप कॉल करके कंफर्म करिए, वहाँ पे सीएसडी पे जो भी रहेगा सिक्योरिटी गार्ड या फिर कोई भी जो चेक पॉइंट पे रहता है, तो उनसे पूछिए कि ये नाम का हमने कुरियर किया था pf के लिए, तो वो आपको मिला है कि नहीं। अगर वो बोलते हैं हाँ मिल गया है हमको, उसके बाद आपको टाइप करना है एक मेल एडेको के आईडी से। मैं आपको आईडी बता, आपको आईडी शायद से पता रहेगा तो ठीक है ना, मैं आपको बता दूंगा कि उस आईडी पर टाइप करना मेल और आपके जो जितने भी डॉक्यूमेंट भेजे हैं आपने उसके सॉफ्ट कॉपी फ़ोटो खींच के रखिएगा, वो अटैच करके उस पर मेल पे भेज दीजिएगा। उसके बाद वहाँ पे बताना है कि आपको मेरा ये ये कुरियर नंबर है, ये उसका एलआर नंबर है, आपको रिसीव हो गया है तो प्लीज़ प्रोसेस करिए उसको जल्द से जल्द, ठीक है। सो गाइस बस इतना ही। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा।